घर पे खा लो चीज़ें।
सही बात।
बहुत फैल जाए फिर जान।
हेलो स्टूडेंट, मैं Dr. Bharat kumar और आप लोग पढ़ रहे हैं प्रैक्टिकल ज्योग्राफी। हमारा टॉपिक चल रहा है प्रक्षेप, और प्रक्षेप के अंतर्गत मैंने आपको कल पढ़ाया था एक मानक अक्षांश वाले जो शंकु प्रक्षेप होते हैं उनके बारे में। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दो मानक अक्षांश वाला शंकु प्रक्षेप, जो एक ऐसा प्रक्षेप जिसमें दो मानक रेखाएँ हमें लेनी होती हैं और दो मानक रेखाओं के आधार पर इन प्रक्षेपों को बनाया जाता है। तो मैंने आपको ये बताया था कि जिस शंकु प्रक्षेप में एक मानक होता है, इसका मतलब ये रहता है कि जैसे ये आपका ग्लोब है, इस ग्लोब के ऊपर जब हम कागज़ को लगाते हैं और जब वह का, वह कागज़ एक स्थान पर टच होता है तो, तो एक मानक अक्षांश कहलाता है। और यदि वह कागज़ दो स्थानों पर टच होकर के माना जाए तो उसको दो मानक अक्षांश कहते हैं। जैसे कि वो एक जैसे मान लो 40 पे भी टच हो रहा है और एक साइड पे भी टच हो रहा है, तो वह दो मानक अक्षांश शंकु प्रक्षेप कहलाता है। अब सबसे पहले ये जो क्वेश्चन दिया गया है थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि 20 डिग्री उत्तर से 80 डिग्री, डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 60 डिग्री पश्चिम से 60 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित क्षेत्र का 10 डिग्री अंतराल तथा एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख मापनी पर मानचित्र बनाने के लिए दो मानक अक्षांश शंकु की रचना कीजिए। प्रक्षेप में 40 डिग्री उत्तर और 60 डिग्री उत्तर अक्षांश को मानकर इसको बनाइए। यानी कि आपको एक यहाँ पर प्रक्षेप बनाना है जिसकी प्रदर्शक भिन्न दी गई है एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख। इसमें यहाँ आपको दो मानक अक्षांश रेखा लेनी है जो कि एक 40 डिग्री पर होगी और एक 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर होगी। तो ऐसे प्रक्षेप जिसमें दो मानक अक्षांश रेखाएँ मानी जाती हैं उसमें हमें तीन यहाँ पे डायग्राम बनाने पड़ेंगे। कल हमने जब प्रक्षेप बनाए थे तो उसमें केवल दो ही डायग्राम होते, जिसमें मैं एक तो ए था जिसमें हमने रेडिएशन लेकर के बनाया था और दो दूसरा मुख्य प्रक्षेप था। यहाँ हमें तीन बनाने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि दी गई भिन्न के अनुसार सबसे पहले हमें यहाँ इसका, अ, आर एफ निकालना पड़ेगा या रेडिएशन निकालना पड़ेगा। तो रेडिएशन निकालने का सूत्र होता है आर बराबर यानी रेडिएशन बराबर या गोले का अर्धव्यास बराबर यहाँ पर पृथ्वी का, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास अर्धव्यास बट्टे दी गई प्रदर्शक भिन्न का हर। ये हमारा फॉर्मूला होता है जिससे हम लोग किसी भी रेडिएशन को या पृथ्वी के अर्धव्यास को निकालते हैं। तो आगे इसको सॉल्व करने के लिए रेडिएशन बराबर पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास तो मैं आपको बता चुका हूँ कि पृथ्वी का जो वास्तविक अर्धव्यास होता है, अगर आप इसको सेंटीमीटर में ले रहे हैं तो आपको लेना पड़ेगा तिरसठ करोड़ पचास लाख, और अगर आप इसको इंचों में लेके मान के कर रहे हैं तो आपको लेना पड़ेगा पच्चीस करोड़। तो अगर हम इसको सेंटीमीटर में ले रहे हैं तो यहाँ पर हमें तिरसठ करोड़ पचास लाख संख्या रखनी होगी, और या अगर हम इसको इंचों में लेंगे तो यहाँ पर हमें पच्चीस करोड़ संख्या रखनी होगी। तो हम इसको सेंटीमीटर में सॉल्व कर लेते हैं। इसके लिए हमें तिरसठ करोड़ और पचास लाख ये पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास है। और नीचे कौन सी संख्या आएगी उसके लिए दी गई प्रतिशत भिन्न का हर, तो आप यहाँ देखिए ये दिया गया है एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख। तो यहाँ पे जब हम इसको देखेंगे तो हमें इसे देखने से पता चलता है कि यहाँ पर ये जो संख्या दी गई है वो है बारह करोड़ पचास लाख, तो उस संख्या को हम यहाँ रखेंगे। और अब हमें क्या करना होगा, अब हमें ये करना होगा कि इस संख्या से इस संख्या को हमें भाग दे करके निकालना होगा। तो इसका आंसर आएगा 5.08 सेंटीमीटर। जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे इस फॉर्मूला से तो आपका आंसर आएगा 5.08 सेंटीमीटर। अगर आप इसे इंचों में सॉल्व करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा ऊपर 25 करोड़ इंच, और 25 करोड़ में जब आप 12.5 करोड़ इंच का भाग देंगे तो यहाँ आंसर आएगा 2 इंच। हालांकि एक ही बात होती है, चाहे वो 2 इंच इकाई हो या आपकी 5.08 हो, लेकिन हम इसको सेंटीमीटर में इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, इसका रेडिएशन लेते हैं। जब ये रेडिएशन ले लेते हैं इसके बाद में हम क्या करेंगे, फिर इसको हम लोग इसके डायग्राम को बनाते हैं। तो हमें ये ध्यान रखना है कि इसका जो रेडिएशन है वो आया है 5.08। अब हमें यहाँ क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले आपको अपने स्केल में 5.08 या आप 5.10 सेंटीमीटर की रेखा लेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 5 सेंटीमीटर पूरे पूरे लेंगे और एक सेंटीमीटर में 10 छोटे छोटे मिलीमीटर होते हैं, तो 5 सेंटीमीटर पूरे और 1 मिलीमीटर और, यानी 5.1 सेंटीमीटर की दूरी आपको प्रकाल में लेनी है। और उस दूरी को लेकर के आप क्या करेंगे कि एक गोला बनाएंगे। ये हमने गोला बना लिया।
जब ये गोला बन जाएगा तो जहाँ आपकी प्रकाल की नॉब है, जैसे यहाँ है, इसके आधार पर आप क्या करेंगे, इसको चतुर्थांक में बांट देंगे। चार भागों में इसको हम लोग बांट लेते हैं ऐसे। अब हम क्या करते हैं कि इसके जो तीन भाग हैं उन भागों को हम हटा देंगे। इसके जो तीन भाग दिए गए हैं इन भागों को हम लोग क्या करते हैं, इनको हटा देते हैं और उसके बाद में हमारे पास ये वाला चतुर्थांक वाला भाग बचता है। अब ये जो आपने ये जो भाग लिया है चतुर्थांक का, ये जो रेखा है वो है 5.08 सेंटीमीटर। अब हमें तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर पहला कोण 40 डिग्री पर, 40 डिग्री पर और दूसरा कोण 60 डिग्री पर यहाँ पर डालना है। तो हमने क्या किया कि यहाँ दो कोण बना लिए, एक तो 40 डिग्री पर, एक 60 डिग्री पर। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है 40 डिग्री पर मानक अक्षांश बनाइए और 60 डिग्री पर बनाइए। यहाँ पर हम लोग इसको यहाँ ओ, ए और वी, इसको हम लोग क्या करते हैं, नाम दे देते हैं। ऐसे ही हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे सी और इसको डी नाम दे देते हैं। सी यानी कि 40 डिग्री कोण को दिखा रहा है और डी हमारे 60 डिग्री कोण को दिखा रहा है। इसके बाद में हमें करना यह है कि अब वो क्वेश्चन में कह रहा है कि 10 डिग्री अंतराल, अंतराल हमें कितना रखना है, 10 डिग्री रखना है। तो हमें 10 डिग्री अंतराल के लिए यहाँ पर एक 10 डिग्री का कोण बनाना है। तो हम क्या करेंगे कि चांदी की सहायता से एक 10 डिग्री का कोण बनाएंगे जो ई से प्रदर्शित होगा, ये 10 डिग्री का कोण। तो हमें करना यह है कि एक चतुर्थांक लेकर के 5.08 सेंटीमीटर का और तीन कोण ले लेने हैं, जो कि 40 डिग्री, 60 डिग्री ये मानक अक्षांश के लिए और 10 डिग्री जो कि अंतराल के लिए होंगे। इसके बाद हमें करना ये होगा कि बी और ई, बी और ई, यहाँ पे बी और ई दोनों की दूरी को प्रकाल में लेना है, बी की और ई को, और ये दूरी को यहाँ वापस लाना है ओ पे, और ओ को केंद्र मानते हुए यहाँ पर एक हमें चाप लगाना है या गोला बनाना है ऐसे। ये दूरी लेनी बी ई, ओ को केंद्र मानिए और एक चाप लगा दीजिए। अब जब आपने चाप लगाया तो ये तीनों रेखाओं को कट कर रहा है, ये 10 डिग्री को भी कट कर रहा है, 40 को भी कट कर रहा है और 60 को भी कट कर रहा है। क्योंकि मानक अक्षांश हमारे 40 और 60 है, इसलिए हमें यहाँ दो रेखाओं से मतलब, अभी इससे हमें कोई यहाँ मतलब नहीं है। तो आप क्या करेंगे कि दो यहाँ पे लंब डालेंगे ओ बी के समांतर, जो ओ बी रेखा है उसी के समांतर यहाँ दो लंब डालेंगे, जो कि एक तो 40 रेखा 40 के कोण पे होगा और एक होगा 60 पे।
यानी कि आपको दो ओ बी के समांतर दो लंब डालने हैं या रेखा कट करनी है, जो कि एक तो 40 को कट करेगी और एक करेगी 60 को। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, जैसे इसको ऊपर वाले को जैसे मान चलो यहाँ जी एच, नीचे को आई और जे कह देते हैं, ये हमने इसके नाम दे दिए। तो आप देख रहे होंगे कि एच जी और एच जो लंब डला हुआ है वो 60 डिग्री पे और आई और जे है वो है आपका 40 डिग्री पे। तो इस प्रकार से ये अभी आपका पहला ए कंप्लीट हो गया। ये हमने क्या किया, अभी ए बना लिया। इसके बाद में इसका हमें दूसरा चित्र बनाना है। उसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले आपको एक रेखा खींचनी है। बिना नाप की रेखा खींचिए और सी और डी की दूरी लीजिए और यहाँ पर निशान लगा दीजिए कहीं भी, जैसे आपने यहाँ लगा दिया, ये दूरी ली सी डी की और यहाँ निशान लगा दिया, और ये निशान हमारे एक यहाँ सी और एक यहाँ निशान यहाँ डी। आपने सी डी दूरी ली और यहाँ हमने निशान लगा दिए। अब ये जो निशान सी डी लग गए हैं, अब हमें करना ये होगा कि डी पर आप देखो, डी पे जो जी और एच की जो दूरी पड़ी हुई है लंब, ये दूरी यहाँ से लेनी है और जितनी लंबी रेखा है वो आप डिवाइडर में ले लीजिए और ये आपको उतनी ही यहाँ पे डी पे ला करके एक निशान लगाना है, जैसे ये यहाँ पे लग गया। और जो सी पे आप देख रहे होंगे जो कि आई और जे की जो दूरी दी गई है, ये दूरी आपको लेनी है और यहाँ पे आके सी पे आके लगानी है। तो जैसे ये यहाँ पे ये लगा दी, तो ऊपर वाली 60 वाली जो कोण की जो दूरी थी वो 60 वाले पे लगा दी और 40 वाली जो दूरी थी वो हमने 40 पे लगा दी। अब हमें करना ये होगा कि यहाँ पर स्केल, इन दोनों को स्केल टच कीजिए और स्केल को रखते हुए इनको यहाँ आपस में रेखाओं को मिलाइए। तो जब आप इसको ऐसे मिलाएंगे तो ये अपने आप ऊपर जाकर के एक जगह पर दोनों रेखाएं कटाएंगी। अगर ये रेखा छोटी है तो इसको और बढ़ा दीजिए आप। अब ये रेखा इस स्थान पे कट गई। अब हम क्या करें, ये रेखा यहाँ कटी, ये तो होता है पी बिंदु, और यहाँ पर ये हमारे दो भाग या दो रेखा निकल के आ गई। इसे हम लोग यहाँ जैसे ये एच के लिए थी और जैसे ये आई वाली रेखा थी, तो यहाँ आप देखेंगे कि हमने पहले एक बिना नाप की रेखा ली, फिर यहाँ पे एच और जी की जो दूरी थी वो यहाँ डाली, और आई की जो दूरी थी जो सी वाले कोण पे थी वो यहाँ डाल दी, और दोनों के बीच का जो अंतर था वो यहाँ से हम लोगों ने सी और डी को यहाँ से अंतर को यहाँ रखा था। तो अब ये हमारे यहाँ दूसरा वाला ये डायग्राम बन गया, इसको हम कहते हैं बी।
तो सबसे पहले हमने ए बनाया जो कि रेडिएशन के थ्रू बनाया है 5.08 सेंटीमीटर से। ए से बन के तैयार हो गया बी। तो जब बी बन जाता है तो बी के बाद में जो फाइनल बनेगा वो होता है सी। सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक बिना नाप की रेखा खींचनी है और अपने प्रकार में P और C की दूरी भरिए और यहाँ पर ये ऊपर वाला इसको P लिख दें आप, तो P और C की दूरी लें और एक चांप लगा दें। तो P और C की दूरी ली, जैसे आपने चांप यहाँ लगा दिया, P की और C की दूरी ली। अब ये C वाला जो भाग आप देख रहे होंगे कि 40 डिग्री है, तो ये 40 की रेखा आ गई अक्षांश पे। अब P की और D की दूरी लें, एक दूसरा चांप लगा दें, तो आपने यहाँ से P और D की दूरी ली और यहाँ पे एक चांप लगा दिया। ये कितने का है, 60 का, ये 60 डिग्री अक्षांश। तो दो मानक अक्षांश रेखा यहाँ निकल के आ गई आपकी, 40 डिग्री और 60 डिग्री। अब हमें करना ये होगा कि इनके बीच में आप देख रहे होंगे कि ये 40 है, ये 60 है, अब बीच में एक अक्षांश होगा। तो क्वेश्चन में देख लीजिए, वो कह रहा है कि 10 डिग्री अंतराल रखना है हमें, अक्षांश और देशांतर रेखा में अंतर कितना रखना है, 10 डिग्री। तो 40 और 60 के बीच में यहाँ 50 डिग्री अक्षांश होगा उत्तरी। तो उसके लिए आप लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे आप देखिए, चाहे तो आप इसका मध्य भाग चुन लीजिए या फिर यहाँ पर बी और ई की जो दूरी दी गई है वो एक ही बात है, आप बी ई की दूरी लाएंगे तो भी वो यहाँ पे इसको दो भागों में बांटेगी। तो बी और ई की दूरी लीजिए और यहाँ निशान लगा लें, और ये जब दूरी यहाँ आएगी तो बीच में निशान लगेगा, फिर यहाँ पे प्रकार रखिए वापस पी पे और एक दूसरा चांप लगा दीजिए, वो रेखा इस प्रकार से होगी। तो अब आप ये देखेंगे ये 40, ये हो गया 50, ये हो गया 60। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में वो ये कह रहा है कि 20 डिग्री उत्तर से 80 डिग्री उत्तरी अक्षांश, तो 60 का तो आ गया। अब 70 80 हमें दो रेखाएं और बनानी है, तो आप यहीं से वापस फिर दूरी ले लीजिए अंतराल वाली बी ई की, तो यहाँ दो निशान लगा लो, एक निशान ये आ गया, एक निशान ये आ गया, और पी को केंद्र मानते हुए फिर आप दो चाप लगा दो, एक और दो, तो ये हो गई आपकी 70 और ये हो गई 80। अब आपकी 40, 50, 60, 70 और 80 तक की आप लोगों के ऊपर आ गए। लेकिन जो स्टार्ट करवा रहा है वो करवा रहा है 20 डिग्री उत्तर से, तो आपने 40 से तो है, तो आपको 30 और 20 दो रेखाएं आपको और नीचे बनानी है, तो वही सेम फिर आप बी और ई की दूरी लें और यहाँ पर दो निशान और लगा लें, तो ये एक 50 को, एक यहाँ पे 30 को इंडिकेट करेगा और एक 20 को। फिर प्रकाल खोलिए, प्रकाल को यहाँ पी पे रखिए जहाँ पर आपका दिया गया है, और वहाँ से फिर आप वापस यहाँ पे चांप घुमा दीजिए, तो यहाँ पे आप वापस इसको इस प्रकार से बना देंगे।
इस प्रकार से आपका ये हो गया 30 और ये हो गया 20। तो 20 डिग्री से 80 डिग्री तक उत्तरी अक्षांश आपके बन गए, जो कि क्वेश्चन में कह रहा है, वो कह रहा है 20 डिग्री उत्तर से 80 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक बनाइए। अब अक्षांश रेखाएं तो बन गई, अब हमें बनानी है देशांतर। तो देशांतर क्या कह रहा है वो, तो देशांतर देखो वो कह रहा है 60 डिग्री पश्चिम से 60 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य के क्षेत्र को पड़वा रहा है। तो आप जानते होंगे कि ये जो रेखा होती है बीच में, ये रेखा होती है ग्रीनविच रेखा या जीरो डिग्री देशांतर। तो जीरो डिग्री जो देशांतर रेखा है, अब वो दस दस के अंतराल पे कह रहा है, तो वो कह रहा है कि 60 डिग्री पश्चिम, तो जीरो के बाद में आपको यहाँ, यहाँ पे रेखा एक 10 की, एक 20, 30, 40, 50 और 60, तो यानी कि आपको 6 रेखाएं इधर बनानी होंगी और 6 रेखा आपको इधर बनानी होंगी। अब लेकिन रेखाओं को बनाने के लिए, देशांतर रेखाओं को बनाने के लिए यहाँ पर ये दिए गया जो मान है, यहाँ इसका प्रयोग होगा, इन वाली मानक अक्षांशों से हम इसको बनाएंगे। तो अब हमें करना ये होगा कि आप जो देख रहे हैं यहाँ पर, जो आप देख रहे हैं कि सबसे पहले आप एक काम करें कि ये जो देखो, ये जो डिग्री, ये जो दिया गया है मान, ये आप जानते होंगे कि ये ऊपर वाला भाग है वो 60 डिग्री को दिखा रहा है और ये दिखा रहा है हमारे 40 डिग्री को। तो एच और डी की दूरी लें, जो कि 60 डिग्री को ये, ये यहाँ से लिया गया मान है, एच जी ये 60 वाला, तो आप यहाँ से लें या यहाँ से लें एक ही बात है। तो आप यहाँ से मान ले लें, एच डी का मान ये 60 डिग्री का है, तो ये दूरी डिवाइडर में भरिए और 60 पर ही आ जाइए, 60 की रेखा पे आ जाइए और 6 आपको निशान लगाने हैं इक्वल डिस्टेंस में। तो जैसे 1 2 3 4 5 और 6, 6 इधर लगा दीजिए, 1 2 3 4 5 और 6। ये 60 डिग्री देशांत आपको अक्षांश रेखाओं पर ही ये आपको 6 निशान लगाने हैं जो देशांतर को बनाने के लिए होंगे। तो आप यहाँ से दूरी लें 60 के लिए या यहाँ से ले लें, एक ही बात है। फिर आपको क्या करना है कि ये 40 का है, ये वाला आई ओ सी वाला, तो आप यहाँ से भी ले सकते हैं इसको और यहाँ से भी ले सकते हैं। तो यहाँ से हम भाग लेंगे, दूरी को लेंगे डिवाइडर में, और फिर हम यहाँ पे ला करके 40 पे 6 भाग लगाएंगे, निशान लगाएंगे। तो 1 2 3 4 5 और 6, ऐसे ही 6 इधर लगा लेते हैं, 1 2 3 4 5 और 6। अब हमें करना ये होगा कि स्केल की सहायता से, स्केल का एक सिरा यहाँ रखिए, एक यहाँ पे टच करेगा और यहाँ टच करेगा, फिर हम स्केल की सहायता से इसको क्या करते हैं, मिला देते हैं। इस प्रकार से इसको मिला दें।
ऐसे ही इधर को मिला दें आप स्केल की सहायता से, जो कि यहाँ इस पी पॉइंट को और ये आपने जो साठ पे काटा है उस पॉइंट को और चालीस पे, इन तीनों को मिलाते हुए स्केल से इसको मिलाएं। और ये जो एक्स्ट्रा वाला भाग होता है इसको हम क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ। अब ये जो भाग होता है वो पश्चिम का होता है, तो यहाँ पश्चिम लिख दीजिए। ऐसे यहाँ दस, बीस, तीस, चालीस, पचास और साठ। ये पूरब है तो यहाँ पर पूर्व। अब ये अक्षांश रेखाओं के लिए भी यहाँ पे वो कितने थे, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ और यहाँ पे सत्तर और अस्सी। उत्तरी है तो यहाँ उत्तरी अक्षांश। इसी प्रकार हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो मानक अक्षांश रेखाएं उनको डार्क कर देते हैं। तो दो मानक थी, एक तो एक तो हमारी साठ वाली थी उसको डार्क करेंगे और एक यहाँ चालीस वाले को हम डार्क करेंगे, क्योंकि हमारी ये दोनों मानक अक्षांश रेखाएं हैं। और ये जो मानक अक्षांश रेखाएं होती हैं वहाँ लिख देते हैं, या तो आप इंग्लिश में लिख दें स्टैंडर्ड पैरेलल, या फिर हिंदी में लिखना है तो आप मानक अक्षांश लिख दें। तो यहाँ पे आप मानक अक्षांश, नीचे भी आप मानक इस प्रकार से इसको लिख देते हैं। और ये हमारा जो मेन होता है वो होता है प्रोजेक्शन। तो इस प्रकार से ये तीन स्टेप में पूरा होता है।
तो सबसे पहले हमें इसको सॉल्व करना पड़ता है, रेडिएशन निकालना पड़ता है। उसके बाद में ये रेडिएशन के द्वारा ये गोले का जो अर्धव्यास होता है उसके द्वारा ये इस प्रकार से चतुर्थांक लेकर के हमें कोणों के मान लेने होते हैं। फिर यहाँ पे दूसरे वाले पैराग्राफ में आप देखेंगे यहाँ पे डायग्राम में कि यहाँ पर ये दोनों के मान यहाँ से लेकर के बनाते हैं, जैसे पी यानी कि ये जो ध्रुवीय क्षेत्र होता है उसको निकालने के लिए बनाना पड़ता है। जब ये बन जाता है तो इससे ये मेन डायग्राम ये तैयार होता है। ये जो डायग्राम है आप देख रहे हैं मानक अक्षांश, ये उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध किसी का बनाया जा सकता है। इसकी ये विशेषता होती है कि ये जो आप देख रहे होंगे मानक अक्षांश 40 और 60 डिग्री का जो दिया गया है, ये इस अक्षांश रेखा पर ये शुद्ध होता है। जबकि बाकी आप अक्षांश रेखाओं को देखेंगे, आप यहाँ देखेंगे या थोड़ा सा ऊपर देखेंगे तो इन क्षेत्रों में ये थोड़ा सा विशुद्ध हो जाता है। लेकिन जो शुद्ध एरिया जो प्रदर्शित करेगा ये मानक अक्षांश 40 और 60 वाला जो एरिया होगा वहाँ को ये सही ढंग से प्रदर्शित करता है। तो ये रहा आज का प्रोजेक्शन जो दो मानक अक्षांश वाले इसको शंकु कहते हैं। तो आपको ये आपको समझ में आया होगा आज का प्रोजेक्शन। अगर आपको समझ में आया है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। कल एक नया प्रोजेक्शन हम फिर पढ़ेंगे। Thank you.